संत कबीर जी अपने इस दोहे में बताते हैं कि संसार के लोग बिलकुल बावले हो चुके हैं उनके पास आखे हैं पर देखते नहीं है और कान है लेकिन सुनते नहीं है और उनकी उम्र बढ़ रही है लेकिन उनकी उम्र के साथ ग्यान नहीं बढ़ रहा है संत कबीर जी का यह दोहा इस परकार से है आखी ने देखे बावरा सब्द सुने नहीं कान सिर्के केश उजल्भे अब हूँ निपट अजान संत कबीर जी कहते हैं कि इस संसार के लोग कितने बावले हैं आखे हैं पर नजर नहीं आ रहा है और कान है पर सब्द सुनाई नहीं दे रहा है सिर के बाल सफेद हो गए फिर भी महा अज्ञानी ही है और सब के सब अज्ञानता के अंधेरे में भटक रहे हैं कहने का भाव है कि संसार के लोगों के पास आखे तो है लेकिन वो इस्वर को सत्य को नहीं देख पा रहे हैं और उनके पास कान भी है लेकिन वो सत्य के सब्द को नहीं सुन पा रहे हैं और उनकी उम्र बढ़ती जा रही है वो बुड़े हो रहे हैं लेकिन उनके पास इस संसार का इस सरीर का और उस इस्वर या सत्य को जानने का कोई ग्यान नहीं है और ये सब संसारी लोग इस संसार रुपी माया के विशेवासना में भसे हुए हैं संत कबीर जी यहीं बताना चाते हैं कि मनुष्य को अगर आनन्द भाव में जीना है या इस जन मिर्टु के चक्र से बहार निकलना है तो उसे सत्य या इस्वर को जानना होगा इसी पर संत कबीर जी ने कहा है आखी ने देखे बावरा सब्द सुने नहीं कान सिर्के केश उज अब हूँ निपट अजान्द